सुप्रभात बच्चों, मैं आपकी स्मृति मिस और आज हम लोग हिंदी की क्लास में फिर से आए हैं और हिंदी की क्लास में आज हम लोग जानेंगे ए की मात्रा वाले शब्द। आज हम लोग ए की मात्रा वाले शब्द पढ़ने जा रहे हैं। तो चलिए देखते हैं ए की मात्रा से क्या-क्या शब्द बनते हैं। तो देखिए बच्चों, आप लोग जैसे कि देख सकते हैं बुक में ए की मात्रा को बोला जाता है एकार। ठीक है, ए की मात्रा को क्या बोलते हैं? एकार। तो आज हम लोग ए की मात्रा से बने हुए शब्द पढ़ते हैं। ठीक है, तो पहला शब्द क्या है देखते हैं। आधा का जोड़ एकर जोड़ आधा म जोड़ अ जोड़ आधा र जोड़ आकर, क्या बन गया? बराबर क्या बन गया? कैमरा। कैमरा जिससे हम लोग फोटो खींचते हैं, है ना। अब दूसरा शब्द है आधा म जोड़ ऐकर जोड़ आधा न जोड़ आकर बराबर मैना। मैना मतलब एक पक्षी, एक चिड़िया को बोला जाता है मैना। ये एक चिड़िया का नाम है। अब हम लोग कुछ और शब्द भी देखते हैं जो ए की मात्रा से बना हुआ है। ठीक है, तो पहला शब्द है ब ऐकर र बैर। ब ऐकर र बैर। बैर मतलब दुश्मन, है ना, जो शत्रु वगैरह होता है उसको बोला जाता है बैर, और हमें किसी से भी बैर नहीं करनी चाहिए, है ना। अब दूसरा शब्द है प ऐकर र पैर। प ऐकर र पैर। पैर मतलब हमारा पैर या पाँव, लेग इन इंग्लिश। इंग्लिश में हम लोग क्या बोलते हैं? लेग। और हम लोग के पास कितने पैर होते हैं? दो, है ना। अब दूसरा शब्द है स ऐकर र सैर। स ऐकर र सैर। सैर मतलब घूमना, है ना। अब दूसरा शब्द देखते हैं त ऐकर र तैर। त ऐकर र तैर। तैर मतलब चिड़िया या पक्षी, कोई भी चिड़िया या पक्षी को भी बोला जाता है तैर। अब दूसरा शब्द है फ ऐकर ल आकर फैला। फ ऐकर ल आकर फैला। फैला मतलब कोई भी चीज़ फैलना, ठीक है। जैसे अगर हम लोग पानी गिरा देते हैं तो वो क्या हो जाता है? फैल जाता है पूरा ज़मीन पे, है ना। तो उसे बोला जाता है फैलना। फैला मतलब फैलना। अब दूसरा शब्द है छ ऐकर ल आकर छैला। छ ऐकर ल आकर छैला। छैला मतलब कोई भी पुरुष जो एकदम रंगीन प्रवृत्ति का होता है या फिर सुंदर या रूपवान पुरुष को भी बोला जाता है छैला। और छैला वर्ड, जो ये छैला शब्द है वो लड़कों को संबोधित करने के लिए यूज़ किया जाता है, लड़कों में यूज़ किया जाता है, लड़की लोग को छैला नहीं बोलते, ठीक है।
अब दूसरा शब्द देखते हैं, थ ऐकर ल आकर थैला। थ ऐकर ल आकर थैला। थैला मतलब सामान लाने के लिए जो हम लोग यूज़ करते हैं, जो सामान वगैरह डालने में हम लोग चलाते उसे बोला जाता है थैला। जैसे कि अगर हम लोग मार्केट जाते हैं तो मम्मी क्या करती है, सब्ज़ी वगैरह है ना, चावल दाल ये सब क्या चीज़ में लाते हैं, थैला में लाते हैं, है ना। कोई भी सामान डालने के लिए जो चीज़ हम लोग यूज़ करते हैं, जो प्लास्टिक का बना हुआ भी रहता है, कपड़ों का भी बना हुआ रहता है, उसे बोला जाता है थैला। अब दूसरा शब्द है म ऐकर ल आकर मैला। म ऐकर ल आकर मैला। मैला मतलब गंदा। मैला का मतलब क्या है? गंदा। जैसे कि हम गंदे कपड़े पहनते हैं? नहीं, हमें गंदे कपड़े नहीं पहननी चाहिए, है ना। तो मैला मतलब गंदा, और मैला चीज़ को हम लोग को धोकर साफ करनी चाहिए, है ना। अब दूसरा शब्द देखते हैं, म ऐकर द आकर न मैदान। म ऐकर द आकर न मैदान। मैदान मतलब खुली जगह, जहाँ पे खेल कूद कर सकते हैं, खेलने के लिए बना हुआ खुली जगह। अब दूसरा शब्द देखते हैं, ह ऐकर र आकर न हैरान। ह ऐकर र आकर न हैरान। हैरान मतलब चौंकना। कभी कभी क्या होता है, कुछ चीज़ें देख के या कुछ सुन के हम लोग क्या रह जाते हैं, हैरान रह जाते हैं, दंग रह जाते हैं, तो उसे बोला जाता है हैरान। अब दूसरा शब्द देखते हैं, त ऐकर र आकर क तैराक। त ऐकर र आकर क तैराक। तैराक मतलब वो व्यक्ति जो तैरने में बहुत ही क्या हो, कुशल हो, है ना, उसे बोला जाता है तैराक। जिसको अच्छे से तैरना आता हो उसे बोला जाता है तैराक। अब दूसरा शब्द है क ऐकर ल आकर तालाब कैलाश। क ऐकर ल आकर तालाब कैलाश। कैलाश एक नाम है बच्चों, और कैलाश नाम का एक बहुत ही प्रसिद्ध पर्वत भी है जिसे कैलाश पर्वत भी बोला जाता है। और आप लोगों ने ब्रह्मपुत्र नदी का नाम तो सुना ही होगा, है ना। और ये ब्रह्मपुत्र नदी क्या करता है, कैलाश पर्वत से ही बहता है, ठीक है। और ये कैलाश पर्वत कहाँ पे है, तिब्बत में है, ठीक है। अब दूसरा शब्द हम लोग देखते हैं कसैला। क स आकर ल आकर कसैला। क स आकर ल आकर कसैला। कसैला मतलब क्या है, कसैला का मतलब होता है जो स्वाद जो एकदम जीभ में रह जाता है। कोई भी चीज़, जैसे कि अगर हम लोग आंवला खाते हैं ना, फिटकरी का स्वाद वगैरह जैसे हम लोग को जीभ में लगता है तो कैसा होता है, एक उन लोग का मतलब वो चीज़ों का स्वाद कैसा होता है, एकदम जीभ में मतलब गड़ा रहता है, ठीक है। तो उसे बोला जाता है कसैला, जो जीभ में हमेशा मतलब एक अलग छाप छोड़ दे या अलग स्वाद मिले, उसे बोला जाता है कसैला।
ठीक है। अब दूसरा शब्द है त ऐकर र न आकर तैरना। त ऐकर र न आकर तैरना। तैरना मतलब क्या? तैरना मतलब तैरना है ना, जो हम लोग पानी में तैरते हैं, तो तैरना मतलब पानी में तैरना। अब दूसरा शब्द है न ऐकर न दीर्घिकार त आकर ल नैनीताल। न ऐकर न दीर्घिकार त आकर ल नैनीताल। नैनीताल एक जगह का नाम है और नैनीताल में बहुत ही खूबसूरत तालाब भी है, ठीक है। और नैनीताल कहाँ पे, कौन से राज्य में पड़ता है? नैनीताल उत्तराखंड राज्य में पड़ता है, ठीक है। और उत्तराखंड का राजधानी क्या है? उत्तराखंड का राजधानी है देहरादून, ठीक है। और नैनीताल एक ठंडी जगह है, ठीक है। और बहुत सारे लोग देश विदेश से क्या करते हैं, नैनीताल में घूमने आते हैं। अब दूसरा शब्द देखते हैं, स ऐकर न हर्षिकार क सैनिक। स ऐकर न हर्षिकार क सैनिक। सैनिक का मतलब तो आप लोग को पता ही है, है ना। सैनिक मतलब जो हमें और हमारे देश को दुश्मनों से क्या करता है, रक्षा करते हैं, उन्हें बोला जाता है सैनिक, है ना। और हमें अपने सैनिकों पर गर्व होनी चाहिए, है ना, क्योंकि हमारे सैनिक बहुत ही बहादुर हैं और हमेशा हम लोग की रक्षा करते हैं, है कि नहीं। आप लोग के पिताजी भी है ना, कई कई आप लोग के पिताजी, भैया, आप लोग के मतलब चाचा वगैरह भी सेना में होंगे, है ना, ये सर नो। तो सैनिक मतलब क्या है, जो देश को और हमें दुश्मनों से रक्षा करते हैं। बच्चों, हम लोगों ने Ae ki Matra तो पढ़ लिया, अब Ae ki Matra से बने हुए कविता को भी पढ़ते हैं। लेकिन कविता को लय में पढ़ने से पहले हम लोग क्या करते हैं, हमेशा हम लोग एक एक क्या करते हैं, एक एक अक्षर उच्चारण करके पहले पढ़ते हैं, ठीक है। तो एक एक अक्षर का उच्चारण करके पहले कविता को पढ़ते हैं, ठीक है। भ ऐकर य आकर भैया, म एकर र आकर मेरा, ब बड़ी र आकर बड़ा, श ऐकर त आकर न शैतान, प ऐकर द ल पैदल, द औकर बड़ी र एकर दौड़े, स र प ट सरपट, स र प ट सरपट, ज ह आकर चंद्रबिंदु जहाँ, द एकर ख एकर देखे, ख आकर ल दीर्घिकार खाली, म ऐकर द आकर न मैदान, क ह दीर्घिकार अनुस्वर कहीं, स एकर से, ल एकर क र लेकर, अ आकर य आकर आया, त ब ल आकर तबला, स आकर सा, र एकर रे, ग आकर गा, म आकर मा, स र ग म सरगम, न हर्षिकार क, ल आकर निकला, त हर्षिकार र, क हर्षिकार ट तिरकिट, थ हर्षिकार र, क हर्षिकार ट थिरकिट, त आकर ल ताल, त ल ऐकर य आकर तलैया, छ म क छमक, छ म क छमक, छ म छम, त आकर ता, त आकर ता, थ ऐकर य आकर थैया। हम लोगों ने इस कविता को एक एक उच्चारण करके पढ़ लिया है। अब हम लोग इस कविता को एक लय में पढ़ेंगे, ठीक है। भैया मेरा बड़ा शैतान, पैदल दौड़े सरपट सरपट, जहाँ देखे खाली मैदान, कहीं से लेकर आया तबला, सारे गामा सरगम निकला, तिरकिट थिरकिट ताल तलैया, छमक छमक छम ताता थैया। तो बच्चों, एक बार फिर से हम इस कविता को दोहराते हैं, ठीक है। भैया मेरा बड़ा शैतान, पैदल दौड़े सरपट सरपट, जहाँ देखे खाली मैदान, कहीं से लेकर आया तबला, सारे गामा सरगम निकला, तिरकिट थिरकिट ताल तलैया, छमक छमक छम ताता थैया। तो बच्चों, ये था Ae ki Matra वाले शब्द और Ae ki Matra से बने हुए कविता। तो आप सबको Ae ki Matra अच्छे से समझ में आया होगा, है ना। तो आप लोग Ae ki Matra को अच्छे से पढ़ेंगे, इस शब्द Ae ki Matra से बने हुए इस इन शब्दों को अच्छे से याद करेंगे, ठीक है। Thank you and have a nice day.